चलो फिर नॉर्मल से स्टार्ट करते हैं और स्टैंडर्ड नॉर्मल पे चलते हैं। ये करना ही पड़ेगा आपको, ये चैप्टर जीरो वन तो करना ही पड़ेगा। तो कल मैंने normal distribution बताया था, याद है आपको, है ना बेटा? थोड़ा सा फंक्शन वगैरह सब लिखा था मैंने। One upon sigma root two pi e to the power minus half x minus mu by whole square. X की रेंज कहाँ से कहाँ तक है और mean कहाँ से कहाँ तक होता है और सिग्मा कहाँ से कहाँ तक होगा, क्योंकि mean mu represents for mean और सिग्मा StandardDeviation. ओके, इस फंक्शन का mean क्या है? म्यू। वेरिएंस मॉड, हाँ मॉड भी म्यू ही है और Median भी म्यू ही, Median भी म्यू है। थर्टी फोर, थर्टी फोर। अब हमें बात करनी है इसके सीडीएफ की। सीडीएफ सबसे इंपॉर्टेंट सीडीएफ ही तो है बेटा, है ना? तो normal distribution की, normal distribution की क्यूमुलेटिव Probability, क्यूमुलेटिव Probability कौन बताता है? Standard normal distribution, standard normal distribution बताता है, स्टैंडर्ड normal distribution बताता है। अभी स्टैंडर्ड नॉर्मल क्या है देखो, अभी बताता हूँ आपको। तो अब देखिए सारे बच्चे स्टैंडर्ड normal distribution फोटो से समझ में आएगा सब आपको। एक मिनट ध्यान से देखो। अच्छा, एक फोटो में तो कुछ होगा ही नहीं। ये normal distribution है म्यू कॉमा सिग्मा स्क्वायर, ठीक है। तो इसका mean यहाँ कहीं होगा ना बेटा, इसका mean है ना? अरे बोलो। तो मैंने क्या किया, ये एक्स माइनस म्यू का distribution, किसका distribution है ये? वो एक्स का distribution है, एक्स फॉलोज नॉर्मल। और ये किसका एक्स माइनस एक्स में से क्या माइनस कर दिया? Mean. तो और शिफ्टिंग ऑफ ओरिजिन जानते हो? शिफ्टिंग ऑफ ओरिजिन, अरे नया ओरिजिन बनाते हैं हम लोग। हम्म। ये एक्स माइनस म्यू का distribution है और ये ये है x minus mu divided by what. तो क्या फर्क आया है? पहले राइट में था, अब जीरो के सिमेट्रिक हो गया ब्लू वाला curve, फिर पर्पल वाले में थोड़ा सा स्प्रेड कम हो गया, थोड़ा सा स्प्रेड क्या हो गया, मतलब वेरिएंस कम हो गया थोड़ा सा। हम्म। तो x में मैंने mean माइनस किया, इसको बोलते हैं शिफ्टिंग। x में मैंने क्या माइनस किया बेटा? Mean, इसको बोलते हैं शिफ्टिंग। और किससे डिवाइड किया? सिग्मा से, इसको बोलते हैं स्केलिंग। शिफ्टिंग एंड स्केलिंग, ये वर्ड होता है बेटा। तो आप क्या करते हो मेरे बच्चों, इधर बोर्ड पे ध्यान दो। अगर अगर x फॉलो करता है normal distribution को एंड लेट z एक नया रैंडम वेरिएबल है जो इस x को किसमें से माइनस कर दिया? Mean में से, किससे डिवाइड कर दिया? तो then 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 z follows standard normal. अगर इसका mean जीरो हो जाए और वेरिएंस क्या हो जाए? वन, तो ऐसे distribution को स्टैंडर्ड नॉर्मल बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? हाँ, ये z वाला distribution स्टैंडर्ड नॉर्मल है, x वाला नॉर्मल है। तो अगर x नॉर्मल है तो z क्या है बेटा? और standard normal distribution cumulative probability बताता है किसकी? नॉर्मल की। अच्छा सुनो, आपने किया था, चलो गामा से काई स्क्वायर गए थे, क्या रिश्ता था वो? वो रिश्ता पहले बताता हूँ तुम्हें। वो ऐसा सा था, हाँ, अगर एक वहां सिर्फ स्केलिंग की थी हमने, सिर्फ गामा अल्फा लैम्डा था ना बेटा, and let y be two lambda x, then then y follows which distribution? Two alpha. ऐसे किया था कि नहीं किया था? तो यहाँ y बनाया था टू लैम्डा x, ऐसे यहाँ z बना दिया क्या बेटा? x माइनस म्यू बाय, ऐसा करने से वो स्टैंडर्ड नॉर्मल बन जाता है बेटा। अरे ठीक है, तो standard normal distribution use to find. अच्छा इसका mean क्या है स्टैंडर्ड नॉर्मल का? जीरो। किस पॉइंट पे curve मैक्सिमम है? पर्पल वाला curve किस पॉइंट मैक्सिमम है? जीरो पे ही। मिड पॉइंट भी क्या है उसका? समझे कि नहीं? सब जीरो हो गया क्योंकि शिफ्ट कर दिया ना जीरो पे हमने ओरिजिन को। तो जैसे ये वाला रिश्ता था ऐसे ही रिश्ता है, उतारिए प्लीज।
सर x माइनस म्यू के ग्राफ को जब हमने सिग्मा से डिवाइड किया तो फिर वो ग्राफिकली वो पर्पल वाला ग्राफ कैसे बना, एक बार समझा दीजिए।
बेटा अगर किसी चीज से डिवाइड करेंगे तो नंबर छोटा होगा कि बड़ा होगा, मुझे बताओ आप।
छोटा होना चाहिए।
हाँ बेटा, तो देखो जो पर्पल वाला है उसका स्प्रेड कम है, उसमें वेरिएंस कम है। उसका स्प्रेड कैसे होता है, ये स्प्रेड होता है। देखो बेटा, ये देखो, ये यहाँ से यहाँ तक फैला हुआ है, राइट। और ब्लू वाला देखो, ब्लू वाला यहाँ से यहाँ तक फैला हुआ है। और पर्पल वाला देखो, देखो कम कम फैला हुआ है ना पर्पल वाला थोड़ा सा है ना। अरे बोलो बेटा।
Yes sir.
हाँ, तो जब किसी चीज को आप पकड़ के खींचोगे ऊपर की तरफ तो नीचे से तो पास आएगा ना बेटा, तो स्प्रेड कम हो जाता है उसका, मतलब वेरिएंस कम हो जाता है। तो वेरिएंस कम होना एक अच्छी बात होती है। क्यों? क्योंकि कभी भी आप जिंदगी में कोई चीज प्रेडिक्ट करते हैं तो उसमें एरर कम होनी चाहिए कि ज्यादा होनी चाहिए? कम होनी चाहिए। तो डिवाइड किया तो वो स्प्रेड उसका मतलब वो छोटा हो गया। तो जैसे गामा की क्यूमुलेटिव Probability काई स्क्वायर बताता है बेटा, वैसे ही नॉर्मल की cumulative probability standard normal distribution बताता है। स्टैंडर्ड नॉर्मल, आपको पता है आप स्टैंडर्ड नॉर्मल से भी काई मतलब इस पे काई स्क्वायर भी जा सकते हैं।